लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए News29India को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News29 India में। मैं हूं आपके साथ प्रिया शर्मा। डिंडोरी जिले में अंडई समेत कई गांवों के किसान बांध निर्माण का विरोध करते हुए धरने पर बैठ गए हैं। किसानों का आरोप है कि प्रशासन द्वारा खेतों में लगी खड़ी फसल पर बुलडोजर चलवा दिया गया है। किसानों को जैसे ही इस बात की जानकारी लगी, वे लामबंद होकर मौके पर पहुंचे। उन्होंने बांध निर्माण का काम बंद करा दिया और खेतों पर ही एक महीने से धरने पर बैठे हुए हैं। प्रदर्शन कर रहे किसानों का कहना है कि वे अपनी जान दे देंगे, लेकिन बांध के लिए अपनी जमीन किसी भी कीमत पर नहीं देंगे। दरअसल समनापुर विकासखंड के अंडे गांव में खरमेर नदी पर जल संस्थान विभाग के द्वारा 348 करोड़ की लागत से विशाल बांध का निर्माण कराया जाना है। बांध निर्माण के चलते सात गांव डूब क्षेत्र के दायरे में है। किसानों की माने तो बिना उनकी सहमति के झूठे सहमति पत्र तैयार कर प्रशासन के द्वारा जबरन बांध का निर्माण कराया जा रहा है। किसानों ने बताया कि कई ऐसे किसानों के सहमति पत्र भी तैयार किए गए हैं जिनकी मृत्यु सालों पहले हो चुकी है। जिला प्रशासन पर मनमानी करने का आरोप लगाते हुए सैकड़ों किसान बांध निर्माण का विरोध करते हुए खेत में ही तंबू तान कर धरने पर बैठ गए हैं। अपने परिवार समेत किसान पिछले एक महीने से दिन रात खुले आसमान के नीचे खेत में धरने पर बैठे हुए हैं। वो खेत में ही खाना बनाते हैं और कड़कड़ाती ठंड में खुले आसमान के नीचे ही सोते हैं। विरोध प्रदर्शन कर रहे किसान स्थानीय विधायक व आदिवासी विकास विभाग के मंत्री ओमकार मरकाम की कार्यप्रणाली से बेहद नाराज है। Bureau report, news 29 India.
यहाँ मैं दूसरी बार आई हूँ, दूसरी नहीं तीसरी बार आई हूँ। मैं तो आप पत्रकारों से पूछना चाहती हूँ कि आप लोग मुझसे ज़्यादा यहाँ डेली आ रहे हैं, क्या इन लोगों के आंसू आप लोगों को नहीं दिख रहे हैं? क्या इन लोगों की ये हरी भरी फसलें, जो एक बहुत अच्छी उपजाऊ ज़मीन है जहाँ तीन फसली फसल ली जाती है, आप लोगों को नहीं दिख रही? आप लोगों से भी मेरा निवेदन है कि आप भी सरकार को ये बताइए कि यहाँ के लोगों ने मुआवजा सही नहीं लिया है। ये इन लोगों ने खामी और झांकी बांध के नाम पर उन लोगों से जो अशिक्षित हैं, कम पढ़े लिखे, जिनके परिवार के पढ़े लिखे लोग बाहर नौकरी कर रहे हैं, दबाव दे करके बाहर की कंपनियों से झूठे लड़कों को शराब पिला करके साइन करा के धोखे से यहाँ पर मुआवजा की बात कर रहे हैं कि 300 करोड़ खर्च हो गया। आप चारों तरफ कैमरा फैलाइए, अगर इनकी ज़मीन यहाँ है और इन्होंने एक रुपये नहीं लिया तो पैसा लेने वाला कौन है? यहाँ तक जिनकी मृत्यु 2012, 13, 14 में हो गई, उनके भी साइन किए हुए, हस्ताक्षर किए हुए यहाँ पर प्रमाण प्रस्तुत कर रहे हैं कि इन्होंने मुआवजा ले लिया। इसी से समझ में आ रहा है कि ये सरकारी कर्मचारियों की सांठगांठ और 300 करोड़ का इन लोगों ने बंदर बांट कर दिया है। अब ऊपर से दबाव आ रहा है कि आप लोग बांध का निर्माण करिए कैसे भी आनन फानन में, तो इन गरीब आदि लंगोट के आदिवासियों के ऊपर अत्याचार करके कांग्रेस ये बांध बनवाना चाहती है और बार बार कहती है कि ये बीजेपी काल का है। मैं जिला पंचायत अध्यक्ष बीजेपी की और मैं ये कह रही हूँ कि हाँ, ये भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में इसकी स्वीकृति मिली थी, किंतु माननीय शिवराज सिंह चौहान जी जो तत्कालिक मुख्यमंत्री थे, उन्होंने जनता के आंसू और दुख देख करके कहा था कि अगर जनता के विकास के लिए हम बांध चाहते थे, वो नहीं चाहती तो हम नहीं बनने देंगे। उन्होंने एक नहीं दो दो बार नर्मदा जयंती में भी माँ नर्मदा का जयकारा लगा के कहा था कि बांध नहीं बनेगा। और यही पर ओंकार मरकाम जो आज मंत्री हैं आदिवासी समाज के, उन्होंने कहा था तुम लोग मुझे वोट दो, मैं तुम लोग मुझे चुनाव जिताओ, मैं यहाँ पर जीता तो बांध नहीं बनने दूंगा, और अगर बांध भारतीय जनता पार्टी जबरदस्ती बनाती है तो मैं उनके हाथ काट दूंगा। और आज वही मंत्री दो महीने से मेरा समाज का व्यक्ति यहाँ पर भूखे प्यासे बच्चों के साथ पानी में, बरसात में, ठंड में यहाँ पर रह रहा है, जिसके पास खाने की व्यवस्था नहीं है, जिनकी हरी भरी खेती, जिनके बच, अभी बच्चों का भविष्य, शादी ब्याह है गांव का, और वह यहाँ पर आकर के दो मिनट अपनी जनता से बात करने के उसके पास समय नहीं है। उसने कहा कि 24 तारीख को लोग यहाँ के लोग गए थे, हाथ उठा के बता दीजिए पूरी क्षेत्र की जनता, आप कैमरा घुमाइए, यहाँ का कोई भी व्यक्ति उससे बात करने नहीं गया था। उसके कांग्रेस के ही दो चार कार्यकर्ता थे जो इस क्षेत्र में है, वो उनके बीच में बैठ करके मीडिया को उसने बात रखी कि ये बांध वाले आए हैं और ये बांध बनने देना चाहते हैं। इतना झूठ बोलता है वो कि उसकी मुंह में भी कीड़े पड़ेंगे। माँ नर्मदा मैया देख रही है कि झूठ के सिवा ओंकार मरकाम कुछ नहीं बोलता, सिर्फ उसको अपना कहना चाहिए। भूल गया कि मैं भी एक किसान हूँ, तूने भी किसी के घर में काम किया है, रोजी रोटी कमाई है, तो इन जनता का दर्द भूल गया। मैं ये दिखाना चाहती हूँ और जनता के माध्यम से संदेश पहुँचाना चाहती हूँ ओंकार मरकाम को।
लगातार खबरों के लिए बने रहिए News29India के साथ। एक देश सारे प्रदेश।